नमस्कार मैं निमानशी आप सभी का न्यूस बाकेट में स्वागत करती हूँ देश की पहली कॉर्पोरेट ट्रेन टेजस एक्स्प्रेस की सीटों की बोकिंग जल शुरू होगी इसका टिकेट रवानगी से 5 मिनिट पहले तक मिलेगा इतना ही नहीं वेटिंग टिकेट कैंसल करवाने पर सिफ 25 रुपे कटेंगे इसका किराया सीजन के अनुसार लिया जाएगा ये जानकारी भारती रेलवेव खानपान एवं परिटन निगम आया सीटीसी के मदी महेंद प्रताब मल ने गुद्रवार को गोमती नगर के होटल में प्रैसवारता में दी बता दे कि तेजस एक्सप्रेस अक्टूबर से चलेगी ये ट्रेन मंगलवार को छोड़ कर बाकी सभी 6 दिन चलेगी लखनव से सुबर 6.10 पे चल कर दोपहर 12.25 दिल्ली पहुंचेगी वापसी में ट्रेन नई दिल्ली से शाम साड़े 4 बजे चल कर रात 10.45 पर लखनव जग्शन पहुंचेगी ट्रेन में एक एक्जेक्यूटिफ वर नौ एसी चेर की बोगिया होगी टिकेटों की बुकिंग आया सीटीसी की वेबसाइट पर होगी दो मैने पहले ट्रेन का रिजर्वेशन कराया जा सकेगा कोई भी वियायती टिकेट नहीं जारी होगा पांच वर्ड से कम उम्र के बच्चों की यात्रा जहां मुफ्थ होगी वहीं इसमें अधिक उम्र के बच्चों का पूरा किराया लगेगा तेजस का किराय शताबदी से तुलनात्मक रूप से महगा होगा और ये तीन सीजन त्योहारी, कम और जाधा यात्रियों के आधार पर तैन होगा यानि कि त्योहारों और जाधा यात्रियों के केस में किराया महगा होगा और जब यात्री कम होगे तो किराया सस्ता होगा फरवरी मार्च वर अगस्त को कम यात्री हो वाले सीजन में रखा गया है यानि इनमें किराया तुलनात्मक रूप से कम होगा टिकट पर फ्लेक्सी प्राइजिंग सिस्टम लगेगा ट्रेन में नीजी सेक्योरिटी होगी टेजस एक्स्प्रस की बोगी की ग्रूप बुकिंग तीन दिन पहले तक आउनलाइन कराई जा सकेगी ये पहले आओ पहले पाव के आधारपन होगी इसके लिए एक 78 सीटों की AC चेयर कार बोगी रिजर्व होगी ट्रेन में ततकाल या प्रीमियम ततकाल खोटे की सुवधा नहीं होगी विदेशी परिटकों के लिए खोटा होगा इसके लिए एक्जेक्योटिव क्लास में 5 बचेयर कार में 50 सीटे आरक्षित होगी IIS ETC तेजस में सफर करने वाले सभी यात्रियों को 25 लाक रुपे के मुफ्ट इंशोरेंस की सुवधा देगा इतना ही नहीं लखनव जंक्षन पर रिटाइरिंग रूम वर नई दिल्ली स्टेशन पर एक्जेक्योटिव लॉज की सुवधा होगी यहां मांग पर मीटिंग भी करवाई जा सकेगी खान पान की विवस्था भी IIS ETC करवाएगा इसके लिए अतरिक चार्ज लगेगा अगर देजस एक्स्प्रिस में आपका टिकेट कंफर्म नहीं हुआ है तो कैंसिलेशन चार्ज नहीं लिया जाएगा IRCTC पूरा विफंड देगा इसके लिए TDR भरने की भी ज़ुरत नहीं होगी वेटिंग या आशिक रूप से यात्रियों का टिकेट कंफर्म नहीं होता है तो उन्हें पूरा विफंड दिया जाएगा अगर वे स्वेक्षा से टिकेट कैंसल करते हैं तो 25 रुपे की ही कटोती होगी कंफर्म टिकेट कैंसल कराने पर रेलवे के वर्तमान नियम भी लागू होगे तेजस में यात्रियों को मुफ्त में चाय वा कॉफी मिलेगी इसके लिए वेंडिंग मशीन लगाई जाएगी हवाई जहाज की तरह ट्रॉलियों से वेटर खानपान की सेवाएं देंगे रेल नील का आरो हर कोच में होगा लखनव से दिल्ली पहुचने से पहले अलपहार भी मिलेगा वापसी में शाम को चाय नाश्ता और रात को खाना IRCTC देगी इस ट्रेन में यात्रा करने वालों का सामान घर से लाकर सीट तब पहुचाने की सुवधा IRCTC देगा इतना ही नहीं सामान को किसी गंतवे तब पहुचाना है शहर की नामचीन दुकानों से कोई सामान मंगवाना है या टैक्सी वा होटल बुकिंग जैसी सुवधाएं भी मिलेंगी इस पर विचार चल रहा है